दोस्तों अगर आप अपने वीडियोस को आ, मतलब वीडियोस में इंग्लिश में Subtitles को ऐड करना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने अभी तक सोचा नहीं है कि अपने वीडियोस में इंग्लिश में Subtitles को ऐड करूं तो अभी सोच लो, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा नुकसान सह रहे हो। मतलब आप आपका बहुत ही बड़ा नुकसान होने वाला है। क्यों? क्योंकि अगर आप इंग्लिश में Subtitles को ऐड करते हो, क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज जो है ग्लोबली बात होता है, मतलब सिर्फ इंडिया में ही नहीं, इंडिया के बाहर भी अगर आपको किसी से भी कम्युनिकेट करना है तो वहाँ पे इंग्लिश बात होता है, तो इंग्लिश ज़्यादातर चलता है। तो अगर आप अपने वीडियोज़ में इंग्लिश में Subtitles को ऐड कर दो, या आपका वीडियो किसी भी रीजनल लैंग्वेज में है और आपने अपने वीडियोज़ में English Subtitles को ऐड कर दिया है, तो इससे आपका बहुत बड़ा फ़ायदा कैसे होगा कि अभी तक आपकी वीडियो जो है आपके जो एरिया है, आपका जो स्टेट है वहीं तक देखा जा रहा था या फिर आपके कंट्री तक ही देखा जा रहा था। लेकिन अगर आप इंग्लिश में Subtitles को ऐड कर देते हो तो ये जो कंट्री है, मतलब इंडिया से बाहर तक आपका वीडियो जाएगा। YouTube जो है सबको, जो भी इंग्लिश बात करता है उन सबको आपका वीडियो जो है पहुंचाएगा, जिससे कि इसका ये फ़ायदा होगा कि उस पर आपको हज़ारों, लाखों या फिर करोड़ों व्यूज़ आ जाएंगे, मिलियंस में व्यूज़ आ जाएंगे, क्योंकि जो भी इंग्लिश बात करेगा वो आपकी वीडियो को देखेगा और वीडियो आपकी समझ में ना आए सही, लेकिन जो इंग्लिश का Subtitles नीचे प्ले होता रहेगा उसको देखकर वो लोग आपकी वीडियो को पूरा देखेंगे, तो पूरा भी देखेंगे और उससे आपको क्या होगा, आपके वीडियो पे वॉच टाइम ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा और जो भी व्यूज़ हैं वो भी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा, क्योंकि सिर्फ इंडिया में नहीं बाहर तक भी आपकी वीडियो देखी जा रही है, तो उससे भी आपका रीच वीडियो का बढ़ जाएगा, व्यूज़ बढ़ जाएगा, वॉच टाइम बढ़ जाएगा। लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ जो जिसके लिए आप लोग यहाँ पे YouTube पे काम करते हो, आपका जो डॉलर बनता है, पैसा बनता है YouTube पे, वो भी बढ़ जाएगा। वो कैसे बढ़ेगा? क्योंकि मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में भी बताया है कि अगर आपका वीडियो जो है इंडिया में प्ले होता है, मतलब इंडिया में अगर आपका वीडियो कोई देखता है तो उस पर हो सकता है एक वीडियो पे आपको सौ रुपये मिले, तो वही अगर आपकी वीडियो पे बाहर देश से, मतलब बाहर आउट ऑफ कंट्री, कोई भी अमीर कंट्री, अमेरिका हो या कोई भी अमीर कंट्री हो, वहाँ से अगर आपकी वीडियो को प्ले किया जाता है तो वहाँ पे जो भी एड्स चलते हैं वहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका जो है डॉलर्स में चलता है, तो आपका जो है YouTube पे चैनल पे जो डॉलर बनता है वो ऑटोमेटिकली ज़्यादा बनेगा, क्योंकि वहाँ के एड्स ज़्यादा महंगे होते हैं। तो ये मैंने पिछली वीडियोज़ में भी बताया है, लेकिन बहुत लोगों को अभी तक नहीं पता है। तो जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो लोग अभी से सतर्क हो जाओ और अपने वीडियोज़ पे English Subtitles को ऐड कर दो, उससे आपका बहुत ज़्यादा फायदा है। और English Subtitles ऐड करने का तरीका क्या है, उसके लिए आपको यहाँ पे अपना जो भी YouTube पे वीडियो है, जिस भी वीडियो पे आपको इंग्लिश को Subtitles ऐड करना, मैं तो कहता हूँ कि आप अपने सारे वीडियोस जो भी आज तक आपने वीडियोस अपलोड किया स्टार्टिंग से लेके अभी तक, शॉर्ट्स में उतना ज़रूरी नहीं होगा लेकिन शॉर्ट्स में भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपका जो भी लॉन्ग वीडियोज़ है उन सबको, मतलब चाहे आपका सौ, दो सौ, तीन सौ कितना भी वीडियोज़, सब पे अगर आप अपने Subtitles को ऐड करते हैं तो आपका जो भी व्यूज़ आ रहे हैं तो उसका दुगना नहीं चार गुना या दस गुना व्यूज़ आना शुरू हो जाएगा और आपके चैनल पे जो भी डॉलर बनता है, अगर आपका ऑलरेडी चैनल मोनेटाइज है तो उस पर जो भी डॉलर बनेगा वो भी आपको चार गुना मिलेगा। और जो भी अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो जब भी मोनेटाइज होगा तब आपको जो है उस पर डॉलर ज़्यादा बनेगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि मोनेटाइजेशन तक कब क्यों वेट करना है आपको, अभी से जाओ, अभी अपने वीडियोस पे जाओ और उस पर सब पे English subtitles को ऑन कर दो। सिर्फ इंग्लिश ही नहीं, जो भी आपको लगता है जिस भी कंट्री में ज़्यादा, मतलब जो भी अमीर कंट्री है, अमीर देश है, उन सब का लैंग्वेज आप अपने Subtitles को ऐड कर दो और जिस भी, जिसको भी जिस लैंग्वेज में देखना है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे से देख सकता है। तो यहाँ पे मैं अपने YouTube स्टूडियो पे चला जाता हूँ, जो कि आपको मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बता दूंगा प्रोसीजर कैसे कैसे आप अपने YouTube वीडियो पे Subtitles को ऐड कर सकते हो, वो भी English में। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पे YouTube स्टूडियो क्रोम ब्राउजर में ओपन कर दिया। आपको यहाँ पे studio dot YouTube dot com यहाँ पे ऐसा लिखना है और जैसे आप studio dot YouTube dot com लिखोगे तो आपको यहाँ पे YouTube स्टूडियो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे एनालिटिक्स और उसके बाद आपको यहाँ पे डैशबोर्ड से कंटेंट में चले जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कंटेंट, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे आपके चैनल पे जो भी वीडियोज़ है वो आपके वीडियोज़ यहाँ पे आ जाएंगे। और वीडियोज़ आने के बाद आपको यहाँ पे देखना है जिस भी वीडियो पे, मैं तो कहता हूँ सभी वीडियोज़ पे आप ऐड कर दो और ध्यान से सुनो दोस्तों, सभी वीडियोज़ पे ऐड कर दो, क्योंकि आप बाद में सोचोगे तो आपको बाद में टाइम नहीं मिलेगा या फिर बाद में ऑप्शन हो सकता है चेंज हो जाए, इसीलिए अभी कर दो, अभी बहुत अभी टाइम है, अभी जाके कर दो अपने वीडियोस पे। तो यहाँ पे क्या करना है, मैं एक वीडियो पे आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो ये भी वीडियो है मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे एडिट पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी टाइटल, डिस्क्रिप्शन ये सब ऐड करने का यहाँ पे दिखा रहा है। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे राइट साइड में जो Subtitles है तो इसको आपको कभी क्लिक नहीं करना है। अगर आप इसे क्लिक कर देते हैं तो आपका जो है Subtitles ठीक से ऐड नहीं हो पाएगा, आपको इसको नहीं करना है, आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं, नीचे स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे लेफ्ट साइड देख सकते हैं, यहाँ पे Subtitles का जो लेफ्ट साइड में ऑप्शन है तो इसको आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑलरेडी हिंदी में ऑटो जनरेटेड caption यहाँ पे है, मतलब जो मैंने इस वीडियो में हिंदी में बात किया है तो यहाँ पे हिंदी में ऑटो जनरेटेड caption है। और अगर आपका वीडियो किसी भी अदर रीजनल लैंग्वेज में, कन्नड़ा में, तमिल में, तेलुगु में, मराठी में, गुजराती में, किसी भी लैंग्वेज में है तो वो आपको यहाँ पे दिखेगा। अगर आपको यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है तो आपको वहाँ पे एक ऑप्शन होता है लैंग्वेज सेलेक्ट करने का, उसको आपको सेलेक्ट करना होता है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है इसको कैसे करना है तो आपको यहाँ पे आई बटन यहाँ पे है, वहाँ पे एक मैंने वीडियो ऐड कर दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं उसको कैसे करना है। तो आपका जो है हिंदी ऑटो जनरेटेड caption यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद का प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ, देख लो। और आप में से अभी तक 95% लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया, सिर्फ 5% लोगों ने ही अभी तक चैनल को Subscribe किया है, इसलिए इस चैनल को Subscribe भी कर लीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी ऑटो जनरेटेड जो caption है इसको आपको यहाँ पे जो पब्लिश्ड है यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे अगर मैं माउस लेकर आता हूँ तो यहाँ पे पेंसिल का आइकॉन है, तो पेंसिल आइकॉन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे पेंसिल आइकॉन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो भी आ, इस वीडियो में जो भी मैंने बात किया है वो सब ऑटोमेटिकली यहाँ पे, मैंने कुछ टाइप नहीं किया दोस्तों, टाइप नहीं किया है। यहाँ पे आपको टाइप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। वो कैसे आएगा वो मैंने आपको जो आई बटन है वीडियो उस पर आप जाके देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं यहाँ पे पूरा स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ कितना सारा, मतलब पूरा जो भी ए टू जेड वीडियो आठ मिनट का दस मिनट का जो भी वीडियो है उसका पूरा यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गया है। अगर मैं वही टाइप करने बैठता तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता, आ, हो सकता है दस में एक घंटा दो घंटा या पूरा दिन भी लग सकता है अगर मैं उसको पूरा टाइप करने बैठता। और अगर मुझे डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में चाहिए तो एक लैंग्वेज का अगर हो सकता है एक एक दिन लगे तो मुझे अगर दस लैंग्वेज में ऐड करना है तो उसको दस दिन लग जाता है। लेकिन आपको ऐसा कुछ नहीं करना है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये लैंग्वेज आ जाएगा। लैंग्वेज आने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, जो मैं फिर से बैक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं पेंसिल आइकॉन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको जो ऊपर पब्लिश, जो ऊपर पब्लिश का बटन है ब्लू कलर का, उसको आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हिंदी ऑटो जनरेटेड है और यहाँ पे हिंदी Auto Caption, मतलब हिंदी caption है, मतलब दोनों हिंदी है तो आपको टेंशन लेना नहीं है, आपको यहाँ पे हिंदी में है। अभी आपको English में कैसे ऐड करना है, English में ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे जो ऐड लैंग्वेज का ऑप्शन दिया है तो ऐड लैंग्वेज पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे ऐड लैंग्वेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके बहुत सारे लैंग्वेज मिल जाएंगे। तो आपको जिस भी लैंग्वेज में ऐड करना उन सबको सेलेक्ट कर सकते हैं। चाहे आप, मैं यहाँ पे दो तीन लैंग्वेज सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। एक लैंग्वेज, दो यहाँ पे, फिर दूसरा ऐड लैंग्वेज, दूसरा लैंग्वेज यहाँ पे, और हमको मेनली क्या चाहिए, English लैंग्वेज चाहिए, तो यहाँ पे English सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे English सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे पेंसिल आइकॉन यहाँ पे है English लैंग्वेज पे, तो पेंसिल आइकॉन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको टाइप नहीं करना है। यहाँ पे देख सकते हैं वहाँ पे क्या आ रहा था, सब कुछ और captions आ रहा था हिंदी में, लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन आ रहे हैं। चार ऑप्शन में लास्ट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे जो ये वाला ऑप्शन है ऑटो ट्रांसलेट का ऑप्शन है, तो इस पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली English में आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन इसमें भी आपको यहाँ पे हो सकता है स्पेलिंग गलत हो या फिर कुछ थोड़ा-थोड़ा मिस्टेक हो, तो उसको आप चाहे तो एडिट कर सकते हैं, क्योंकि आपका पूरा दिन का मतलब एक घंटा दो घंटा टाइप करने में लग जाता है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं एक सेकेंड में आपका सब कुछ हो गया। तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे है कुछ चेंज करना है तो चेंज कर दीजिए और उसके बाद आपको यहाँ पे पब्लिश करना है। जैसे आप पब्लिश करेंगे आपका ऑटोमेटिकली caption यहाँ पे English में आ गया है। ऐसे आप डिफरेंट लैंग्वेज में कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही आपको अपना किसी भी लैंग्वेज में Subtitles को ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी वीडियोस किस लैंग्वेज में होती है, आप किस लैंग्वेज में वीडियो बनाते हो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.